नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करने वाले हैं दिल्ली के होने वाले, जल्द ही होने वाले चुनाव के बारे में। ये चुनाव बहुत ही दिलचस्प है क्योंकि इसमें नेशनल इश्यूज भी हैं, लोकल इश्यूज भी हैं। हमारे साथ दो मेहमान हैं, प्रबीर पुरकायस्थ जो न्यूज़ क्लिक के एडिटर हैं, आपका स्वागत है, और सोनाली जो इस पूरे इलेक्शन पे अपनी नज़र लगाए हुए हैं, लोगों से बातचीत कर रही है काफ़ी उन्होंने। तो हम प्रबीर आपसे शुरू करते हैं कि इस बार क्या BJP कुछ नर्वस लग रही है, परेशान लग रही है, वो बार बार सिर्फ कम्युनल बातें कर रही है, इसकी क्या वजह हो सकती है?
देखिए, अगर हम उनके जो मुख्य कैंपेनर्स हैं उसको देखें, ये तो बाहर से जो कैंपेन करने वाले आ रहे हैं, ये तो जो केंद्रीय मंत्री सभा के जो मुख्य फेसेस है सबको देखें, एक तीखा स्वर नजर आ रहा है, really a very shrill voice that we seem to hear. उसका कंटेंट अगर देखें तो ये तो सरासर, ये तो घुमा फिरा के एक कम्युनिटी के अंदर जो ध्रुवीकरण कहते हैं, ध्रुवीकरण करने की कोशिश, और ख़ास तौर से शाहीन बाग़ के चर्चा प्रधानमंत्री से लेकर गृह मंत्री से लेकर जितने वक्ता है जहां भी जा रहे, योगी आदित्यनाथ को देखे तो अजय सिंह बिष्ट, उनको जो आदित्यनाथ योगी वगैरह वगैरह कहते हैं, असली नाम अजय सिंह बिष्ट है, इनको देखे तो हर तरफ से एक ध्रुवीकरण कर, करने की कोशिश और शाहीन बाग़ को कहीं ना कहीं दुश्मन बना के आम जनता के पास सामने पेश किया जा रहा है।
जो उनका असली नाम जी।
तो वजह क्या है? तो वजह लगता है कि एक, एक और तो ये है कि केंद्रीय मंत्रिसभा के पास अपना क्रेडिट के लिए कुछ बताने लायक देश के स्तर पर इस वक्त नहीं है, क्योंकि इकोनॉमी सब वाकई एक नी, नीचे की तरफ जा रही है और बजट किसी सेक्शन को खुश नहीं किया। पहली बार सेंसेक्स पे जो टेम्पररी उछाल भी आते थे वो भी नहीं हुआ, और ख़ास तौर से मिडिल क्लास जो कि BJP की तरफ जिनका रुझान रहा है दिल्ली शहर में ख़ास तौर से, वो भी काफ़ी नाराज़ या नाखुश है इस बजट से। दूसरी बात, इस बजट पे कुछ हद तक क्या कहते हैं, एक गलत फहमी पैदा किया गया है कि कुछ छूटें दी जा रही है अगर आप ये करें या वो करें, और उसकी आंकड़े जब लोग कर रहे हैं उस पर काफ़ी वक्त लगता है, वो आंकड़ों को के देखने के लिए, परखने के लिए पता चला कि वो सब जो है एक पॉकेट से लेकर दूसरे पॉकेट में डाला जा रहा है, उस पर एक्चुअली कोई छूट है नहीं, बल्कि एक बार उसके जाल में फंस गए तो आप आजीवन उसमें फंसे रहेंगे, ये संभावना निकल के आ रही है।
जी।
तो ये देख के भी मिडिल क्लास काफ़ी नाराज़ है। और मत भूलिएगा, ये दिल्ली में उनका एक बहुत बड़ा बेस रहा है, ख़ास तौर से दिल्ली शहर में रिफ्यूजी पॉपुलेशन, पंजाब से आने वाले रिफ्यूजी पॉपुलेशन, ये तो बंगाल से आने वाले रिफ्यूजी पॉपुलेशन भी काफ़ी मात्रा में यहाँ है। तो यहाँ भी ये चीज़ नहीं लग रहा है कि नहीं चला उनका, मिडिल क्लास के अंदर भी नहीं चला। ये उनकी चिंताजनक स्थिति है उनके लिए। इसीलिए केजरीवाल के रिकॉर्ड पर अटैक करने की भी कोशिश नहीं कर रहे। सिर्फ ये है कि केजरीवाल शाहीन बाग के साथ है, दुश्मन सब शाहीन बाग के साथ है, शाहीन बाग को बटन ऐसे दबा कि शाहीन बाग को करंट लगे। तो ये बड़ी खतरनाक स्थिति है कि पूरा होम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री, यूपी का चीफ मिनिस्टर आके एक जगह की प्रोटेस्ट, सिर्फ एक जगह की प्रोटेस्ट को इस तरह से निशाना बनाया हुआ है, जिसके वजह से हम और भी कुछ अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट देख रहे हैं। पर सबसे बड़ी बात है कि चुनाव में और कोई पॉजिटिव बात नहीं, सिर्फ नेगेटिव बातें जो है जिस तरह से की जाती है, ये एक हिसाब से दिखा रहा है कि BJP, आपने जो कहा, एक नर्वस नजर आ रही है। और दूसरी बात जो और भी उससे बड़ा है ये है कि उनका इस वक्त लगता है कॉम्युनल पोलराइजेशन के अलावा उनका और कोई विनिंग स्ट्रैटेजी नहीं दिख रहा है, इसलिए इतने तीखे स्वर से, इतने उच्च स्वर से एक कॉम्युनल प्रोपेगेंडा पर उतर आए हैं। किसी ने कहा कि अगर आप देश के प्रधानमंत्री हैं तो खतरा ये नहीं है कि प्रोटेस्ट हो रहा है, खतरा ये है कि प्रोटेस्ट को डिमोनाइज किया जा रहा है, उसको दुश्मन बनाया जा रहा है, क्योंकि प्रोटेस्ट तो जनवाद के अंदर होना चाहिए और होता रहता है। तो ये मेरे ख्याल से टेक अवेज है इस चुनाव की कि BJP के पास और कुछ खास चर्चा के लिए भी कुछ खास बात इस वक्त लगता है है नहीं।
है नहीं। सोनाली, आप जब लोगों से बात करती हैं तो क्या ये कम्युनल पोलराइजेशन वर्क कर रहा है? क्या लोग हिंदू मुस्लिम की बातें करते हुए घूम रहे हैं सड़कों पे?
uh, मैं जितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में गई और जिन लोगों से बात की है, जब भी बात आती है इलेक्शंस की, ज़ाहिर सी बात है हम इलेक्शंस के मुद्दों पे बात कर रहे हैं, तो उन वो लोग यही कह रहे हैं कि ये हमारे लिए मुद्दा नहीं है, हमारे लिए मुद्दा है जो हमारी रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, जो हमारी बेसिक नीड्स हैं, जो कि आप गवर्नमेंट ने एक्चुअली फुलफिल की हैं। वहाँ सड़क, पानी, बिजली मुद्दा है, ख़ासतौर से वर्किंग क्लास एरियाज़ में या लोअर मिडिल क्लास एरियाज़ में, जहाँ पे लोगों ने एक्चुअली कहा कि दिन ज़िंदगी में पहली बार हमें अच्छे मतलब सस्ते दामों पर बिजली मिल रही है, मुफ्त में पानी मिल रहा है, साफ़ पानी मिल रहा है पीने के लिए। तो वो एक बहुत मेजर चीज़ है जिसको लेकर आप गवर्नमेंट उतरी है, क्योंकि उन्होंने अपना पूरा कैंपेन जो है अपने काम पे किया है, जब बजाय कि BJP जो कि सिर्फ ये दिखा रही है कि देखिए शाहीन बाग में क्या हो रहा है और ये वो सारी चीज़ें।
हम्म। जी।
शाहीन बाग मैंने एक्चुअली कई लोगों से बात की जिनको पता था उसके बारे में, वो उसको गलत नहीं मानते, कई लोगों को शायद नहीं पता है शाहीन बाग के बारे में।
बिल्कुल।
और BJP की बौखलाहट का एक इसलिए ये भी एक वजह हो सकती है कि दिल्ली में जब से ये कानून पास हुआ है और जब से जी और जब से ये प्रोटेस्ट शुरू हुए हैं दिल्ली में, कई प्रोटेस्ट हुए हैं उसके बाद, और लोग बड़ी संख्या में जा रहे हैं, ऐसे लोग जा रहे हैं जो कि अब तक नहीं निकलते थे घरों से बाहर, middle class, upper middle class के कई लोग आपको दिख जाएंगे इन प्रोटेस्ट में।
CAA.
तो इसलिए जैसे प्रबीर ने कहा कि जो उनका बेस था वो शायद उनको लग रहा है कि अरे खिसक के दूसरी तरफ जा रहा है, और क्योंकि उनके पास काउंटर करने के लिए कुछ है नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने इस अभी भी मतलब एक साल होने मतलब छः महीने सात महीने हो गए हैं, और इससे पिछले वाले कार्यकाल में भी कुछ ऐसी चीज़ें नहीं की हैं जिससे वो लोगों को दिखा सकें कि देखिए हमने काम किया, हमारे काम पे हमें वोट दीजिए।
जी।
उनके पास कुछ नहीं है तो इसलिए।
प्रवीण, कहीं ना कहीं ये दो मॉडल हैं सिटीजनशिप के। एक तो BJP वाला मॉडल है कि कौन सिटीजन है नहीं है, इसी पे वो चर्चा करना चाहते हैं, और दूसरा आम आदमी पार्टी का मॉडल है जो सिविक सिटीजनशिप की बात करता है, मतलब आपको क्या सरकार दे सकती है उसके आधार पे वो बात करते हैं। तो ये क्या दो मॉडल्स की लड़ाई चल रही है दिल्ली में जो हम देख रहे हैं?
देखिए, ये इस तरह से सरासर एक दूसरे की मॉडल्स की बात मैं नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि केजरीवाल के मॉडल के, के बारे में भी वाकई सवाल की जा सकती थी कि एक तरफ से एजुकेशन के मेजरमेंट के नाम से जो पुलिसिंग की जा रही है एक तरफ से <clears throat> टीचर्स पे, तो बहुत सारे मोहल्ला क्लिनिक्स की जो क्लिनिक्स की जो बात आई है, सुविधा आई है, इसके साथ साथ एक प्राइवेटाइजेशन भी इसके अंदर हो रहा है कि आम अस्पताल के उसको स्ट्रेंथन करना, सिर्फ प्राइवेट सिस्टम को बढ़ावा देने की जगह की जा सकती थी। बहुत सारे इस तरह के बातें की जा सकती थी। पर सवाल है कि BJP इन सब सवाल में दूसरा सिरे पे खड़ा खड़ा है। ये तो और भी प्राइवेटाइज करना चाहता है, ये तो और भी विड्रॉ करना चाहता है, स्कूल सिस्टम को पूरे पूरी इनके हाथ में, प्राइवेट हाथ में कर दिया जाए, हायर एजुकेशन को प्राइवेट हाथ में कर दिया जाए, जो पब्लिक एजुकेशन है भी उसका दाम बढ़ाया जाए। तो केंद्रीय सरकार इसमें जो अटैक्स कर रहे कर सकते थे उसके जगह पर ये तो और भी इसका समर्थन करना और बड़े पैमाने पे करना चाहते, इसीलिए उनके पास केजरीवाल को अटैक करने के लिए ये हथियार नहीं है। केजरीवाल को अगर देखें परफॉर्मेंस की बात करें तो वाकई सही बात है कि स्कूल्स को अच्छे किए गए हैं, पानी बिजली की सुविधाएं बढ़ाई गई है, सस्ते दाम में दी गई है, और ख़ास तौर से बिजली के जो बहुत बड़ा घपला था कि बिजली का दर बढ़ा के जो यहाँ पर प्राइवेट प्राइवेट पार्टीज को यहाँ जो टाटा और अंबानी के हाथ में जो बिजली व्यवस्था दी गई थी और वो Congress के अमल में इस वक्त में दी गई थी, इसके बाद BJP भी इसको बढ़ाया है।
जी।
तो ये जो था सांठगांठ जिसमें बिजली का दाम बढ़ा के इनको फ़ायदा पहुंचाना, उसको चैलेंज ना करना, इसका रेगुलेटरी सिस्टम जो है उसको निजी हाथ में करीब करीब बेच नहीं देना, पर उसका साठगांठ निजी हाथ से कर करवाना और उसको चैलेंज न करना, ये दिल्ली सरकार चाहे Congress के रही चाहे BJP के रही किया है। और आपने सही वाले इस इन चीज़ों को सही तरीके से कम से कम विरोध करके ये सब बिजली का दाम घटाया। तो इन सब चीज़ों में केजरीवाल की डिलीवरी कुछ है और वो डिलीवरी देखते हुए इस वक्त जनता अगर डिलीवरी के आधार पर वोट करेगा तो BJP की जीतने की संभावना नहीं है, उसको साफ है। इसीलिए उसको मुद्दे चाहिए इस चुनाव में। अगर डिलीवरी की चिंता, उन्होंने कोशिश किया, कुछ फेक वीडियोस कह सकते हैं, अबैंडन्ड हेल्थ सेंटर्स है उसको फोटो लेके वीडियोस उठा के उन्होंने कोशिश किया, पर वो फेक news की एक दिन की मियाद होता है, बहुत बड़ बहुत दिन चल नहीं सकता।
जी।
तो असलियत आम जनता के सामने है, तो फेक वीडियो से जो है इलेक्शन जीतना संभव नहीं है।
जी।
उस पर आप कुछ कुछ क्षण के लिए कुछ भ्रम पैदा कर सकते हैं, पर लंबे अरसे के लिए तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन तक खींचना संभव नहीं है। तो फेल करने के बाद ही इनका सर और स्वर और भी तीखा होने लगा है और वो एकदम इस चीज को अब चाहे प्रधानमंत्री से लेकर साहिब सिंह वर्मा के बेटा, अब देख सकते हैं कि कैबिनेट मिनिस्टर, हालांकि मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे, एमपीज दूसरे प्रदेश से जो आ रहे हैं, सब ऐसे कॉम्युनल प्रोपेगेंडा हर जगह पे कर रहे हैं। और इलेक्शन कमीशन आप जानते ही हैं, जब इस तरह से चीज़ें शुरू होता है, इलेक्शन कमीशन सत्तारूढ़ दल को एक रैप ऑन द नकल जो कहते हैं, थोड़ा सा करते, इससे ज़्यादा कुछ करते नहीं है। और वो साफ दिख रहा है कि उनकी खुली छूट है, जो कॉम्युनल प्रोपेगेंडा करे वो कर सकते हैं। अब उनका ऐप भी निकला है, आ, कमल के नाम के जो ऐप निकला है, उसके अंदर जिस तरह से प्रचार हो रहा है, क्या इलेक्शन कमीशन के सामने ये सब पेश की गई थी?
राइट।
क्योंकि ये भी है, पार्टी का कोई भी प्रचार अगर चीज़ें हो, इलेक्शन कमीशन को कॉपी देनी चाहिए। क्या ऐप का कॉपी दिया गया, ऐप का बारे में कुछ बताया गया, ऐप के अंदर क्या दिया जा रहा है, उसका कमीशन के सामने क्या पेश किया जा रहा है, सब सवाल है। पर सबसे बड़ी सवाल है इस वक्त जनता को मूर्ख समझना <laughs> और उसके जरिए आप ये सब चीज़ें कहते जाए और सोचे, जो गोएबल्स कहा करता था कि बार बार अगर मिथ्या को पेश किया जाए तो सच बन जाता है, मेरे ख्याल से गोएबल्स सही नहीं था, इसीलिए जर्मनी में सेकेंड वर्ल्ड वॉर जीते नहीं, ठीक है ना।
जी।
और इस जंग को भी सिर्फ झूठ के आधार पे क्या जीत सकता है BJP? मैं ये नहीं कहूंगा कि BJP निश्चित रूप से हारेगा चुनाव में, कि भविष्यवाणी करना किसी के लिए संभव नहीं है। BJP का मजबूत बेस दिल्ली में रहा है। मैंने जो कहा, एक कॉम्युनल पोलराइजेशन अगर होता है, दिल्ली के जनता किधर जाएगी इस पर सवाल ज़रूर उठ सकता है, क्योंकि इसमें मैंने जो कहा कि कॉम्युनल पोलराइजेशन पहले भी हुए हैं दिल्ली शहर में, और उसके लिए हो सकता और सब चीज़ लोग भूल भूल जाए, हो सकता है। पर इस वक्त चुनाव का प्रचार और उसको रिस्पॉन्स को देखते हुए नहीं लग रहा है कि BJP को उस तरह से उसकी गाड़ी आगे है इस वक्त। मैं चुनाव पे, चुनाव के रिजल्ट के लिए सबको ज़रूर अपेक्षा करना चाहिए, मुझे भी अपेक्षा करना चाहिए, पर इस वक्त अगर पलड़ा देखे तो लग तो रहा है कि आपका पलड़ा <coughs> इस वक्त भारी है और इस तरह का प्रचार ज़्यादा कामयाब नहीं हो रहा है।
जी।
दो चार दिन पहले लगा था जब उन्होंने बड़े तेजी से इसको फैलाया था, लगा था कि शायद जो कहते हैं बदलाव आया है थोड़ा सा, फिर BJP का प्रचार यंत्र सक्सेसफुल हो सकता है।
<clears throat>
ऊँट कैसे करवट से उठेगी इसके बारे में सवाल लोगों के मन में था, पर अब लग रहा है चार पाँच छः दिन की इस प्रचार यंत्र जो BJP ने चलाया था, इसके बाद लग नहीं रहा कि उसको इस तरह से इस, इस प्रचार का असर पड़ रहा है। और मुझे लगता है कि इस वक्त जो है केजरीवाल और आपका पलड़ा भारी है और वो सकारात्मक बात कह रहे हैं। अट्ठाईस सूची चाहे प्रॉमिस क्या है नहीं है वो बात की बात है, वो अपने रिकॉर्ड और क्या करना चाहते इस पर चुनाव लड़ रहे हैं। और ये जो दूसरी तरफ है सिर्फ शाहीन बाग के नाम पे चुनाव लड़, चुनाव लड़ रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि ये बहुत ज़्यादा दिन चल सकता है।
सोनाली, ये बहुत एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताई अभी प्रबीर ने कि अगर BJP किसी और प्लैंक पे अपना इलेक्शन लड़ रही होती तो आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर भी सवाल उठ रहे होते। क्या आप फिर भी थोड़ा नर्वस है? उन्होंने एक यज्ञ किया, हनुमान चालीसा पढ़ा, तो ये हिंदू आइडेंटिटी को कहीं ना कहीं उनको शायद डर है कि अगर हम शाहीन बाग के खिलाफ बोलेंगे तो आ, कुछ वोटर हमारे छूट जाएंगे, तो ये सब
हम्म।
या पक्ष पे बोलेंगे तभी कुछ छूट जाएंगे।
पक्ष में।
जी जी, दोनों दोनों तरह से उनके लिए एक आ, आ, मुश्किल है। तो लोगों का क्या राय है यहाँ पे?
एक्चुअली आप जिस तरह की पार्टी है जिसका कोई एक स्पष्ट विचारधारा ना होना, वो उनके फेवर में भी कई बार काम करते हैं और उनके अगेंस्ट भी कई बार काम करती है।
<clears throat>
तो इस वक्त क्योंकि उन्हें लग रहा है कि अरे कहीं अगर हम लोगों को ऐसा प्रोजेक्ट किया गया कि हम शाहीन बाग के साथ खड़े हैं या फिर हम इन प्रोटेस्टर्स के साथ खड़े हैं, तो जो हिंदू वोट है जो हमारे पास आते भी थे वो निकल ना जाएं। क्या इस पोलराइजेशन की वजह से जो BJP कर रही है कि हमारे कहीं वोट कम ना हो जाएं, क्योंकि इवन दो उन्होंने बहुत काम किया है, लेकिन आपको समझ नहीं आता कई बार कि कम्युनल पोलराइजेशन किस तरीके से काम करता है, लोग क्या सोच के अल्टीमेटली वोट करेंगे। तो इसलिए वो मुझे लगता है कि कई बार फंसते हैं उन सब चीज़ों में। और सिर्फ आप नहीं, इससे पहले पिछले इलेक्शंस में देखा है Congress भी फंसी है इसमें और वो हारे हैं उसमें, क्योंकि ये हिंदू वाला जो कार्ड है BJP से अच्छा कोई खेल नहीं पाता हमारे देश में।
सॉफ्ट हिंदुत्व से आप कठिन हिंदुत्व को काट नहीं सकते। ये जो है ना काटने वाली बात है, तो इनको कुछ लोगों को लगता है that we will use soft Hindutva and then that will contest with hard Hindutva, उस पर हम दोनों तरफ रख लेंगे।
जी।
तो दोनों तरफ रखने की राजनीति जो है वो बहुत सफल नहीं होता। पर अच्छे जो आपने कहा, सही बात तो ये है कि उस पर वो ज़्यादा फंसे नहीं।
हम्म।
वो कहा कि अगर शाहीन बाग साफ करना है तो सरकार के पास तो, ये तो राज्य सरकार के पास है ही नहीं, state government, Delhi state government के पास पुलिस नहीं है, तो आप करें, तो आपके पास है ये क्षमता।
हम्म।
तो हम तो स्टेटहुड मांग रहे थे, फुल स्टेटहुड, तो हमारे पास ये पावर होनी चाहिए, ये तो आपने दिया नहीं हमें। और आपने तो कहा कि लेफ्टिनेंट गवर्नर के ही ये सब दायरे में आता है, अब हमें क्यों आप शाहीन बाग के नाम पे को कोस रहे हो?
एग्जैक्टली।
तो ये उनका रहा है, तो वो दोनों तरफ रहे हैं इस मामले में, ना शाहीन बाग के खिलाफ ना शाहीन बाग के पक्ष में, और इस क्वेश्चन को अवॉइड करते गए। तो ये एक इसका ये है। पर सवाल है कि इस गेम में BJP से वो जीत नहीं सकते, तो वो सोनाली जो कह रहे थे बिल्कुल सही है। तो उनको ये चीज देखना,
खेलना ही क्यों?
हाँ।
ये इस चीज पे पढ़ के उसको कोई गेन नहीं होने वाला है। पर ये ठीक है कि इन्होंने स्टैंड नहीं लिया शाहीन बाग पर, CAA, NRC, एनपीआर पे अभी भी इनका कोई स्टैंड नहीं है, जो कि सब दूसरे राजनीतिक दल इसके बारे में पोजीशंस ले रहे, आप इस पे अभी तक पोजीशन नहीं लिया।
सोनाली, आपको क्या लगता है?
हाँ, तो जो प्रवीर ने कहा कि वो ज- आ, आपने जो सवाल पूछा कि BJP के डेस्परेशन के बारे में कि छः महीने बाद ही, हालांकि उन्होंने अगेन सारे एमपी सीट्स जीते दिल्ली में, लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग ये है कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिन पे लोग वोट करते हैं, सड़क, बिजली, पानी, जो आपने अपने लेवल पे जितना किया है, लेकिन बीजे- दिल्ली में एमसीडी में BJP लगभग दस साल से ज़्यादा से है, जहाँ पे उन्होंने काम नहीं किया है। तो उनके पास ये भी एक ज़रिया नहीं है, वो ये भी नहीं दिखा सकते कि भाई हमने एमसीडी में काम किया है तो आप हमें वोट करें।
ओके।
तो उनके पास एक्चुअली कोई मुद्दा नहीं है यहाँ पे काम करने का। एमसीडी के स्कूल्स और दिल्ली गवर्नमेंट के स्कूल्स में आप अगर कंपेयर करके देखें तो एमसीडी के स्कूल्स बहुत ख़राब हालत में है। यही चीज़ आपके हॉस्पिटल्स में है। एमसीडी के स्कूल्स एक्चुअली उन्होंने बंद भी किए हैं दिल्ली में।
बंद हुए। जी।
तो वो बहुत सारी चीज़ें हैं। आप जो कॉलोनीज़ हैं उनमें अगर आप सैनिटेशन का काम देख लें, आप सफाई का काम देख लें, सैनिटेशन एक्चुअली बहुत एक मेजर मुद्दा रहा भी है। एमसीडी सैनिटेशन वर्कर्स ने बहुत लंबे प्रोटेस्ट लड़े हैं दिल्ली में।
बिकॉज़ उनको उनके सैलरीज वेजेस नहीं मिल रहे थे। और आपने एमसीडी में बहुत ज़्यादा, बहुत हद तक कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स रखे हैं। तो वो सारे जो मुद्दे हैं, BJP उस पर भी कुछ नहीं कह सकती कि देखिए जी हमने एम एमसीडी में अच्छा काम किया है, अभी हम आपको, अभी हम आप चाहते हैं कि आप स्टेट लेवल पे हमें लाएं ताकि हम वहाँ भी कुछ काम करें। तो उनका रिपोर्ट कार्ड तो सब जगह नेशनल लेवल पे भी ज़ीरो ज़ीरो है और एमसीडी लेवल पे भी ज़ीरो ज़ीरो है। तो मुझे नहीं समझ आ रहा है कि वो क्या लेके जाएंगे जनता के सामने।
सकारात्मक प्रोग्राम क्या लेके आए?
मोदी जी का वो प्रधानमंत्री का चेहरा लेके जा सकते हैं क्या?
एग्जैक्टली।
वो चेहरा भी अब लोगों के मन में मुरझा रहा है धीरे धीरे, वो उसमें वो
देखिए, वो स्टेट इलेक्शंस पे हम देख चुके हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की प्राइम मिनिस्टर के चेहरे से उसे फ़र्क नहीं पड़ता। केंद्र जो आपके इलेक्शन है, सेंट्रल इलेक्शंस, नेशनल इलेक्शंस पे फ़र्क ज़रूर पड़ता है, पर स्टेट के इलेक्शन में स्टेट इश्यूज डोमिनेट कर जाते हैं। और हमने देखा है कि BJP लगातार स्टेट इलेक्शंस हारते नजर आए हैं।
जी।
और जहाँ भी सरकार भी बना लिया है, तोड़ के सरकार बनाए, जीत के नहीं। तो ये देखते हुए दिल्ली में ना ऊपर का जिन्होंने कहा, और एमसीडी सचमुच यहाँ पर इतना ही अहमियत रखता है लोगों की ज़िंदगी में जो दिल्ली सरकार रखता है, ख़ासतौर से सैनिटेशन और इस तरह के काम जो उनके हाथ में है।
हम्म।
और एमसीडी स्कूल वाकई कॉन्ट्रास्ट बहुत शार्प है, इसीलिए ना ऊपर ना नीचे और बीच में दिल्ली सरकार को कब्जे में करने की जो स्लोगन्स है, इसलिए उस उनके लिए थोड़ी दिक्कत पड़ रही है।
जी।
पर हमें फिर भी इंतज़ार करना चाहिए, ख़ासतौर से न्यूज़ क्लिक, क्योंकि हमारी प्रेडिक्शन पिछले सेंट्रल गवर्नमेंट के चुनाव में, नेशनल इलेक्शंस में गलत रहा हमारा जो समझ था। तो हमें देखना चाहिए, बहुत ज़्यादा अपनी बातें नहीं कहना चाहिए, पर लग रहा है इस वक्त जो है पलड़ा इस वक्त केजरीवाल का भारी नज़र आ रहा है और उस तरह से BJP उसका सामना न कर पाने के वजह से ही एक कॉमनल प्लेटफॉर्म अपना रही है, ये लग रहा है।
जी, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया Sonali, Prabir, thank you very much. News click में जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया।